राजा का हाथी। एक राजा था, उसके पास एक बहुत प्रिय हाथी था। राजा ने उसकी सेवा के लिए कई सेवक लगा रखे थे। वे उसे रोज नहलाते और सजाते थे। प्रत्येक उत्सव के अवसर पर राजा उस पर बैठता और नगर में राजा की सवारी निकलती थी। एक दिन हाथी बीमार पड़ गया और काफी सेवा और दवा करने के बाद भी वह ठीक नहीं हो पा रहा था। दिन पर दिन उसका स्वास्थ्य बिगड़ता गया। राजा को हाथी से इतना प्रेम था कि वह किसी से हाथी के मरने की खबर भी सुनना नहीं चाहते थे। एक दिन वह बीमार हाथी मर गया। सभी सेवकों में भय व्याप्त हो गया कि राजा को हाथी के मरने की सूचना कैसे दी जाए, क्योंकि सूचना देने वाले को राजा दंड भी दे सकता था, जबकि सूचना देना भी जरूरी था, क्योंकि हाथी अब मर चुका था। सभी सेवकों ने अपने बीच से एक बूढ़े सेवक को चुनकर उसे राजा के पास भेजा। बूढ़े सेवक ने राजा से कहा, महाराज, आज हाथी न उठता है, न बैठता है, न खाता है, न पीता है और न हिलता डुलता है। यहाँ तक कि आज सांस भी नहीं लेता है। यह सुनकर राजा ने उससे पूछा, क्या तुम यह कहना चाहते हो कि हाथी मर गया है? बूढ़े सेवक ने कहा, महाराज, यह तो आप ही कह रहे हैं, मैं कैसे कह सकता हूँ? राजा समझ गया कि इस सेवक ने अप्रिय समाचार को भी बड़ी सावधानी से मुझे सुनाया है। इसमें कुशल संदेश वाहक के सभी गुण हैं। इस पर राजा ने उसकी प्रशंसा की। बच्चों, कभी-कभी अप्रिय सत्य भी सुनना अच्छा नहीं लगता है। इसलिए कहा जाता है कि हमें मीठी बोली बोलने के गुण को अपनाना चाहिए। मीठी वाणी में बोला गया अप्रिय सत्य भी किसी को आघात नहीं पहुंचाता है।